सोलन में शिक्षण संस्थानों के आसपास नशे के काले कारोबार अपनी जड़ें फैलाने में लगे हैं, लेकिन सोलन पुलिस उन्हें उनके मंसूबों में कामयाब नहीं होने दे रही है और आए दिन वह नशे के कारोबारियों को सलाखों के पीछे पहुँचा रही है। बीती रात भी पुलिस सदर थाना की टीम ने एसएचओ नवीन झाल्टा की अगुवाई में राजगढ़ रोड पर शामती के समीप एक व्यक्ति से करीबन 450 ग्राम चरस बरामद की। पुलिस ने सोलन की तरफ से आ रही एक व्यक्ति को शक के आधार पर तलाशी ली और उसके पास से 450 ग्राम चरस बरामद हुई। पुलिस ने व्यक्ति को हिरासत में लेकर आगामी कार्रवाई अमल में ला रही है। पुलिस सदर थाना के एसएचओ नवीन झाल्टा ने मामले की पुष्टि करते हुए कहा कि नशे के खिलाफ विशेष अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें बीती रात को भी शामती के समीप एक व्यक्ति से 450 ग्राम चरस बरामद की गई है। उन्होंने कहा कि एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है और आगामी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। वहीं कंडाघाट में जेपी विश्वविद्यालय के समीप से भी पुलिस ने एक युवक से दो दशमलव तैंतीस ग्राम हीरोइन बरामद की है। पुलिस ने इसमें भी युवक के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और आगामी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है।
कल रात्रि सोलन राजगढ़ रोड पर शामती के नज़दीक नाकाबंदी की गई थी, जिसके दौरान एक व्यक्ति से साढ़े चार सौ ग्राम चरस बरामद की गई है। आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। आरोपी ने चरस कहाँ से लाई और कहाँ ले जा रहा था, इस बारे में गहन छानबीन की जा रही है। ये व्यक्ति पैदल सोलन की ओर से आ रहा था। आने वाले टाइम में जो व्यक्ति नशे का व्यापार कर रहा है, उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी।